iQOO यानी I quest on and on. कुछ टाइम पहले iQOO ने अपना Z5 launch किया था मार्केट में एंड भाई क्या मस्त फ़ोन बनाया था। खाली लोगों को एक ही शिकायत थी कि इसके अंदर आईपीएस डिस्प्ले दे दिया यार, मतलब 778G के साथ में एक 120 हर्ट्ज आईपीएस डिस्प्ले था। इसकी वजह से लोगों को थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा कतरा रहे थे लोग लेने के लिए। उन लोग ने iQOO Z6 निकाला तो मैंने सोचा भाई तगड़ा अपग्रेड किए रहेंगे, लेकिन भाई वो तो डाउनग्रेड कर दिए, उसमें सस्ता सस्ता सब सामान डाल दिया, मजा नहीं आया मेरे को। फिर उन लोग ने iQOO Z6 Pro निकाला, क्योंकि उन लोग को Pro निकालने का था, इसके लिए Z6 का जो स्पेक्स था उसको कम किए एंड जो ये Pro वाला वेरियंट है ये आ चुका है अपने पास। ये है iQOO Z6 Pro 778G processor plus AMOLED display but 90 hertz refresh rate के साथ में है। तो हम सारी बातें जानने वाले हैं फोन के बारे में। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is unboxing and my first impression और review of this iQOO Z6 Pro. So let's begin. So guys पहले आप लोग Unboxing देख लो जो दो तीन दिन पहले मैंने शूट किया था। सो Guys ये है iQOO Z6 Pro का बॉक्स, खाली iQOO लिखा हुआ है। पहले मैं पन्नी निकाल देता हूँ। पीछे के साइड में कुछ डिटेल्स है इसकी, six one twenty eight G B legend sky iQOO Z6। Let's quickly cut the seal. Okay, तो सबसे पहले यहाँ पर हमको फोन देखने को मिलता है। डैम, वाह, मैंने सोचा नहीं था इतना ज्यादा सुंदर होगा ये फोन। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हमको केस देखने को मिलता है, कुछ पेपर वर्क, हमको यहाँ पर USB A to USB C cable मिलती है, पिन मिलता है सिम कार्ड निकालने के लिए एंड यहाँ पर एक चार्जर मिलता है जो है 66 वाट का। क्या ही जबरदस्त मतलब फोन का डिजाइन है यार। ये पीछे प्लास्टिक है लेकिन लग रहा नहीं है, एकदम फुल ग्लास का फील दिया हुआ है भाई। I think so it's plastic, plastic ही है भाई, लेकिन फुल ग्लास का फील है, बहुत जबरदस्त बना है। और ये जो डबल कैमरा वाला आंख का सिस्टम दिया ना भाई यहाँ पर, बहुत ही तगड़ा दिख रहा है भाई, जैसे कि आप लोग देख रहे हो। लाइक इधर से कर्व किया एकदम परफेक्टली यहाँ पर, और जो इसका साइड का पोर्शन है वो भी बहुत अच्छे से मिला, तो इन हैंड फील बहुत तगड़ी आ रही है। कवर लगाने के बाद भी काफी अच्छा दिखता है एंड फील भी अच्छा होता है। थोड़ा कॉम्पैक्ट है ना फोन तो अच्छा लग रहा है। Let's quickly set it up. So ये हो चुका है guys phone on and it is AMOLED display, तो उसकी वजह से लुक भी अच्छा आ रहा है। बाकी यहाँ पर हमको बहुत सारे फालतू के एप्लीकेशन डेफिनेटली देखने को मिल रहे हैं, मौज, जोश, हॉट एप्स, गेम्स, इधर एमएक्स टकाटक है, स्पॉटिफाई, शेयर चैट, क्या है भाई, कचरा भरा हुआ पूरा इसके अंदर तो। एंड अगर होम स्क्रीन में जाऊं मैं, पहले सेटिंग में जाके यहाँ से ऐप सजेशन बार ये हटा दो, हॉट गेम्स हटा दो, गूगल डिस्कवर भी हटा दो, कुछ भी कचरा नहीं मांगता अपने को, एकदम क्लीन मांगता है। ये सारे एप्लीकेशन यहाँ पर एक्स्ट्रा है, देखो यहाँ से लेके यहाँ तक के कितने सारे एप्लीकेशन है। अनइंस्टॉल का ऑप्शन नहीं है डायरेक्ट। तो सबसे पहले मैं इसका आपको फिजिकल ओवर दे दूं तो बॉटम साइड से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमको स्पीकर ग्रिल मिलता है, USB C port, primary microphone hole and यहाँ पर हमको एक सिम कार्ड का ट्रे मिलता है जिसमें आप दो सिम कार्ड लगा सकते हो। आपको मेमोरी कार्ड लगाने की जगह नहीं मिलती भाई, जो बहुत ही ज्यादा वियर्ड है। मतलब ये बहुत महंगा फोन नहीं है, इस साइड पे कुछ नहीं है और टॉप साइड में सिर्फ सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन दिया हुआ है। इस साइड की बात करूँ तो वॉल्यूम रॉकर है एंड पावर बटन है। पीछे के साइड की बात करूँ तो यहाँ पर हमको कैमरा मॉड्यूल देखने को मिलते हैं। iQOO की ब्रांडिंग है, कुछ ओप्पो की ब्रांडिंग जैसी दिख रही थी ये। फ्रंट साइड की बात करूँ तो यहाँ पर बिंदी वाला नॉच है। बेसिकली नॉच बहुत सारे लोगों को नहीं पसंद आती है, बट थोड़े टाइम में उसकी भी हैबिट आती है, ऐसा कुछ मेरे को दिक्कत नहीं लगता है। यहाँ पर ईयरपीस है और ये हमको यहाँ पर स्क्रीन देखने को मिलती है। सो Guys मैं इसको प्रॉपरली टेस्ट करता हूँ, फिर आप लोग के सामने लेके आता हूँ।
तो भाई जैसे आपने देखा वो थी Unboxing एंड now अब हम बात करते हैं इस iQOO Z6 Pro के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं प्राइसिंग के बारे में। ये फ़ोन मुझे पड़ा है बीस हज़ार रुपये में, मेरे को आईसीआईसीआई कार्ड का डिस्काउंट मिल गया, इसकी वजह से मेरे को सस्ते में मिल गया भाई। सो उस प्राइस रेंज में अगर मैं बात करूं तो फोन बहुत जबरदस्त है। हम लोग स्टार्ट करते हैं बिल्ड एंड डिजाइन से। पहले तो बिल्ड की बात करूं तो पूरा साइड का जो है वो पूरा प्लास्टिक है एंड पीछे भी मतलब फुल ग्लास का फील है, बट ये है प्लास्टिक, लेकिन भाई कहीं से भी कमजोर नहीं लगता है और कहीं से भी प्लास्टिक का फील नहीं देता भाई, पूरा ग्लास का फील आता है। एंड बिल्ड तो भाई एकदम सुपर्ब है, जबरदस्त। एंड भाई ये वाले कैमरे वाला मॉड्यूल है, मतलब एक इधर पे गोल कैमरा है ऊपर एंड नीचे भी गोल गोल कटोरी है, उसके अंदर दो दो कैमरा चिटकाया हुआ है। इधर पे पूरा बड़ा सा कैमरा मॉड्यूल है, लुक्स रियली नाइस भाई, थोड़ा सा प्रीमियम लुक यहाँ पर निकल के आता है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो फुल फ्रॉस्टेड लुक है एंड बहुत ही स्लिम है, 8.5 मिलीमीटर का थिकनेस है एंड 180 ग्राम से भी नीचे है और वेट बैलेंस भी बहुत तगड़े तरीके से किया भाई, बहुत तगड़ा इन हैंड फील है, मतलब थोड़ा सा कॉम्पैक्ट फोन फील होता है, उसके वजह से बहुत ही मस्त इन हैंड फील है एंड बहुत छोटा सा प्यारा सा नन्ना सा क्यूट सा फोन फील होता है, लिटरली बता रहा हूँ। अब फ्रंट साइड की बात करूँ तो यहाँ पर हमको ये 6.4 इंच की डिस्प्ले देखने को मिलती है। ये एक 1080p AMOLED display है एंड 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है एंड डिस्प्ले की क्वालिटी जैसे कि आप लोग देख रहे हो भाई बहुत ही ज्यादा लाजवाब भाई, जैसे आप लोग इधर ब्राइटनेस देख रहे हो खतरनाक ब्राइटनेस है, कहीं पे आपको ऐसा फील नहीं होगा कि आपको ब्राइटनेस की कमी लग रही है। एचडीआर का सपोर्ट ऑफकोर्स 778G है भाई, तो दमदार प्रोसेसर है भाई, बहुत ही सुपर्ब क्वालिटी की डिस्प्ले, एचडीआर प्लेबैक है, वाइड वाइन L1 का सर्टिफिकेशन है, सारी चीजें जो नॉर्मल बेसिक चीजें होती है ना वो सब प्रेजेंट है यहाँ पर। 1080p वीडियो चलता है मजेदार तरीके से एंड आप 4K भी चला सकते हो यूट्यूब में एचडीआर के साथ में, तो मेरे को अच्छा लगा भाई। एंड जो कलर सैचुरेशन वो भी बहुत ज्यादा मस्त है भाई, आपको कोई इशू नहीं आने वाला है यहाँ पर, तो मेरे को अच्छा लगा डिस्प्ले। स्पीकर की बात करूँ तो यहाँ पर थोड़ा सा कटौती की गई है भाई, यहाँ पर डुअल स्पीकर दिया जा सकता था, लेकिन भाई वही सिंगल स्पीकर बॉटम फायरिंग वाला चिटकाया गया है, लेकिन उसकी लाउडनेस अगर मैं आपको सुना दूं तो ये 100% वॉल्यूम है गाइज। अब यहाँ पर है ना मोड है 150% का लाउड बूस्टर, देखो एनेबल ऑडियो बूस्टर मोड 150%, तो आवाज तो भाई काफी लाउड है एंड क्वालिटी भी अच्छी है, बट अगर स्टीरियो स्पीकर होता तो डेफिनेटली यहाँ पर बेटर होता, लेकिन भाई सिंगल स्पीकर के हिसाब से काफी ज्यादा लाउड एंड काफी अच्छा क्वालिटी का ऑडियो है एंड uh, मुझे अच्छा लगा। ना अब अगर बात करूँ इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर की तो यहाँ पर बॉटम में दिया हुआ है, बहुत ज़्यादा ही नीचे है, बट छोटा फोन है तो उससे कोई ऐसा ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। इधर पे आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, थोड़ा सा स्लो है compare to other phone in this price range, but थोड़ा सा और फास्ट होता तो मस्त होता, लेकिन फेस अनलॉक फास्ट काफी। सो ओवरऑल अच्छा लगा, मतलब ऐसा कोई आपको शिकायत नहीं होने वाली, लेकिन फिंगरप्रिंट स्कैनर थोड़ा सा और फास्ट किया जा सकता था। बाकी नेटवर्क वगैरह की बात करूँ तो 5G का फोन है एंड 5G होने की वजह से थोड़ा सा फ्यूचर प्रूफ हो जाता है। 4G, VoLTE, VO WiFi सब काम करता है अच्छे से एंड 4G प्लस का सिग्नल मुझे नहीं मिल रहा, लेकिन तेईस सौ का बैंड पकड़ रहा है, जैसे देखो 4G आया लेकिन 4G प्लस नहीं आ रहा है, लेकिन जैसे आप लोग देखो LTE 2300 बैंड पकड़ रहा है, तो ये चीज है। ओवरऑल स्पीड वगैरह मेरे को कोई दिक्कत नहीं आई, मैंने कॉल वगैरह करके देखा, ईयरपीस का साउंड भी अच्छा है, लेकिन गूगल का डायलर है तो आप लोग कॉल रिकॉर्ड वगैरह नहीं कर सकते हो, मतलब कर सकते हो लेकिन वो आपको सामने बताना पड़ेगा। ओवरऑल मेरे को ऐसा कोई नॉर्मल चीजों में शिकायत देखने को नहीं मिली। और अब अगर बैटरी की बात करूँ तो भाई इसके अंदर 4700 mAh की बैटरी है एंड 778G प्रोसेसर जो भाई बहुत ही ज्यादा एफिशिएंट है। एंड ओवरऑल अगर मैं बात करूँ चार्जिंग की तो 66 वाट का चार्जर भी है, तो भाई सोने पे सुहागा है, आपको बैटरी भी अच्छी मिलेगी, प्लस चार्जिंग फास्ट है तो सॉर्टेड है, प्लस छोटा डिस्प्ले 90 हर्ट्ज होने की वजह से इसकी बैटरी मैं ऐसा एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि बहुत अच्छा चलेगी। तो बैटरी का तो हम फुल रिव्यू में देखेंगे, लेकिन बात करते हैं अगर कैमरास की तो भाई यहाँ पर हमको 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो देखने को मिलता है, जो मतलब ऐसे नाम का है। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर देखने को मिल जाता है। अब अगर मैं आपको कुछ फोटोज दिखा दूं जो मैंने इसमें से खींचे हैं, सो गाइस जैसे आप लोग देख रहे हो ये आर्टिफिशियल लाइटिंग सिचुएशन में फोटो खींची गई है, जैसे कि ये देख रहे हो भाई जबरदस्त फोटो है, ये फोटो देख लो, नॉट बैड. ये सब मेन सेंसर से फोटो खींची गई है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो भाई शार्पनेस देख लो, क्वालिटी देख लो, इसका अल्ट्रा वाइड कुछ ज्यादा ही वाइड है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो तगड़ा वाइड है, लेकिन भाई क्वालिटी उतना मजेदार नहीं। जैसे देखो ये मेन सेंसर, ये अल्ट्रा वाइड, कलर वगैरह काफी ज्यादा कंसिस्टेंस है, लेकिन क्वालिटी है डेफिनेटली अल्ट्रा वाइड में डिग्रेड होती है। बाकी ह्यूमन सब्जेक्ट्स की फोटो भी बहुत तगड़ी लेता है, स्किन टोन वगैरह काफी ज्यादा नेचुरल है भाई, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो शार्पनेस कितनी प्यारी आई है भाई, बहुत जबरदस्त। ये रियर कैमरे से पोर्ट्रेट मोड है, तो यहाँ पर मैं बोलूंगा थोड़ा कॉन्ट्रास्ट वगैरह भी बहुत तगड़ा इसमें बूस्ट किया, लेकिन ओवरऑल फोटो बहुत तगड़ी क्वालिटी की निकाल के दे रहा है। जैसे कि आप लोग देख रहे हो ये सब फोटो रियर कैमरे से ही है। बाकी ये है सेल्फी, एंड इवन सेल्फी की क्वालिटी देखो भाई, एक एक बाल आप लोग गिन सकते हो, नॉट बैड यार, नॉट बैड एट ऑल, क्या तगड़ी फोटोज लेता है यार। एंड गाइस ये कुछ वीडियोस भी आप लोग देख लो।
सो गाइस ये फोर के सिक्सटी एफ पी एस में शूट कर रहा हूँ रियर कैमरे से, कुछ इस तरह की वीडियो बनती है गाइस। एंड जैसे कि आप लोग देख रहे हो भाई फोकसिंग वगैरह काफ़ी मस्त है, एकदम तगड़ी फोकसिंग होती है एंड वीडियो की क्वालिटी भी अच्छी लग रही है। What do you guys think? ये अल्ट्रा वाइड से है भाई, काफ़ी ज़्यादा वाइड है इसका कैमरा, लेकिन क्वालिटी डेफिनेटली बहुत ज़्यादा डाउनग्रेडेड है compare to the main sensor, but wideness तो है। और एक बात है कि भाई ये जो है वीडियो टेन एट्टी पी में है, फोर के में नहीं है, तो ये चीज़ आप समझ लो। बाकी ये फ्रंट फेसिंग कैमरे से वीडियो बन रही है भाई, थोड़ा सा अगर मैं, अ, लाइट के अपोजिट चले जाऊँ तो देखो पीछे का पूरा बैकग्राउंड वाइट वाइट हो गया है। तो कुछ इस तरह की वीडियो बनती है भाई, आवाज़ भी इससे रिकॉर्ड हो रही है, तो देखो कैसा मेरे फेस को हैंडल किया। ये फ्रंट फेसिंग कैमरा है, मैंने हाथ काफी दूर रखा है उसके बावजूद भी इतना क्रॉप इन किया हुआ है।
तो अगर शॉर्ट में बोलूं भाई इसके कैमरा बहुत जबरदस्त है, जो मेन सेंसर है वो सुपर्ब है, अल्ट्रा वाइड काफी ज्यादा वाइड है लेकिन क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। फ्रंट कैमरा एकदम लाजवाब है। तो आईकू जो है वो बेसिकली वीवो का ही फोन है, इसका एक फोन और आता है वीवो टी वन प्रो करके, वो और ये एकदम सेम टू सेम है। आई थिंक खाली उसमें ये फर्क है कि उसमें सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट डिस्प्ले है, इसमें नाइनटी हर्ट्ज है, तो दोनों सेम टू सेम फोन है। यही वाला फोन मैं प्रीफर करूंगा क्योंकि ninety hertz is really really important for me. Cameras के बाद अगर परफॉर्मेंस की तरफ बढ़ूं तो इसके अंदर हमको Snapdragon 778G processor देखने को मिलता है, यूएफएस 2.2 की स्टोरेज दी हुई है। अगर मैं आपको कुछ बेंचमार्क्स दिखा दूं, जैसे कि ये देख रहे हो ये रीड एंड राइट स्पीड है यूएफएस 2.2 स्टोरेज की, ये गीक बेंच है, ये एन टू टू है भाई, एन टू टू देखो पांच लाख चालीस हजार का आया, विच इज क्रेजी. एंड फिर मैंने 15 मिनट तक के सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट किया भाई, इधर पे देख रहे हो कहीं येलो तक नहीं हुआ, रेड तो बहुत दूर की बात है। 94% की थ्रॉटलिंग है, टू लाख फिफ्टीन थाउजेंड का स्कोर आया है। इतना तगड़ा स्टेबिलिटी है भाई ये प्रोसेसर की ये फोन के अंदर। तो ऑप्टिमाइजेशन तो भाई एकदम चुम्मेश्वरी तरीके से किया है इन लोग ने, और मैंने जो डे टू डे टास्क में यूज भी किया ना उसमें मेरे को बहुत ज्यादा अच्छा लगा भाई, हर जगह से एकदम प्यार से चल रहा है, कहीं ऐसा मेरे को जिटर्स फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह देखने को नहीं मिले, which is very nice to say. By the way अभी तक क्या आप लोग सुन रहे होगे भाई क्या पॉजिटिव तारीफ पे तारीफ कर रहा है, पक्का इसको आईकू ने पैसा दिया है। देखो मैंने खुद के पैसे से फोन खरीदा है, आईकू ने फोन तक नहीं दिया तो पैसे की तो बहुत दूर की बात है, ठीक है। तो ये मत सोचना पैसा मिला तो भाई अच्छी बात कर रहा है। फोन एक्चुअली में दमदार है क्योंकि बीस हजार रुपए लगा भाई। अगर मैं इसको चौबीस हजार में भी कंसिडर करूँ तो वो प्राइस में भी बहुत तगड़ा फोन है, लिटरली बता रहा हूँ। एंड बीस हजार में तो भाई किलर फोन है। एंड सिर्फ आप लोग के लिए इतना खर्चा किया जाता है भाई, तो आप लोग भी कुछ कर सकते हो, सब्सक्राइब तो कर ही सकते हो, इतना कोई बड़ी बात नहीं है भाई, सिर्फ एक बटन ही दबाना है। तो या अब उसके बाद अगर गेमिंग की बात करूँ तो चलो गेम भी खेल लेते हैं एक बार, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। तो जैसे आप लोग देख रहे हो भाई, स्मूथ पे एक्सट्रीम मिलता है एंड एचडीआर पे अल्ट्रा मिलता है। Smooth extreme real nice, basically 60 FPS का ऑप्शन हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। एंड 778G को इतने टाइम हमने टेस्ट किया है ना, अभी ट्रस्ट हो गया उसके ऊपर भाई, दमदार प्रोसेसर है।
Expired.
I need a weapon.
Dead. Reloading. Nice shot. No mercy. Cover me.
Watch out!
Expired. Reloading. Clear. Cover me. No mercy. Reloading.
ए भाई, ए भाई।
Blue team victory.
सो Guys, जैसे आपने देखा ये था गेम प्ले एंड फोन का टेम्परेचर जो है वो 36 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया, हल्का फुल्का वार्म हुआ है, लेकिन भाई game play was super smooth, मजेदार था। हल्के फुल्के फ्रेम ड्रॉप्स मैंने नोटिस किए, लेकिन भाई काफी ज्यादा तगड़ी तरीके से प्लेबल था, आपको कोई ऐसा इशू देखने को नहीं मिलेगा। एंड 778G ने अपना लोहा ऑलरेडी मनवा लिया है मार्केट में, तो उसका टेंशन नहीं है, सॉर्टेड फोन है, गेमिंग वगैरह एकदम मजेदार होती है। सो इसके अंदर हमको फन टच ओएस 12 देखने को मिलता है, बहुत ही ज्यादा ओल्ड सा डिजाइन है भाई, जैसे कि आप लोग देखो एंड्रॉइड 12 है तो एंड्रॉइड 11 10 का पुराना वाला डिजाइन इधर चेपा हुआ है, तो थोड़ा सा बोरिंग, थोड़ा सा पुराने टाइप का फोन लगता है। वो चीज को थोड़ा सा इंटरफेस को और एनहांस करने की जरूरत है, लेकिन बग्स वगैरह बहुत कम है। ऐसा समझो कि प्रैक्टिकल फोन है, ज्यादा शोशान नहीं है। अब सॉफ्टवेयर की बात कर रहा हूँ, बाकी बहुत सारे कस्टमाइजेशन इसके अंदर अवेलेबल है, वो बात तो है, लेकिन जो लुक में ज्यादा शोशा नहीं है, वो थोड़ा सा इंप्रूव कर देंगे ना तो मजा आ जाएगा। ओवरऑल आई फील कि बहुत ही ज्यादा मजेदार फोन है भाई। अगर बीस हजार रुपए आपको मिलता है बिंदास परचेस कर दो, टेंशन वाली बात नहीं है। बाकी इतना ही था इस वीडियो में, आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। बहुत सारी जबरदस्त जबरदस्त वीडियो आ रही है, लिटरली अभी कम से कम इधर पे 6-7 पैकेज पड़े हुए भाई, तो सब्सक्राइब कर दोगे तो मजा आ जाएगा। बाकी इतना ही था, thank you so much for watching this video guys, bye.